Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, दिल्ली 85 परसेंट state quota की Counselling आईपीयू यानी इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी द्वारा करवाई जाती है। हालाँकि इसके अंडर पाँच कॉलेज आते हैं, पाँच medical college आते हैं। सबसे पहले वीएमएमसी, आरएमएल, बीएसए, एनडीएमसी और एसीएमएस। इन पाँचों कॉलेज में जो Counselling करवाई जाती है, वीएमएमसी और आरएमएल की Counselling MCC द्वारा करवाई जाती है और जो बाकी तीन medical कॉलेजेस हैं, बीएसए है, एनडीएमसी है, एसीएमएस है, इनकी Counselling आईपीयू द्वारा करवाई जाती है दिल्ली के 85 परसेंट state quota के लिए। तो इसके registration पहले हो चुके थे। इनमें जो Counselling होता है, admission होता है, वो नीट स्कोर पर होता है, लेकिन आईपीयू का registration पहले करना होता है। इसमें दो प्रकार के registration होते हैं, पहले application form फिल करना होता है, इसके बाद में Counselling के लिए registration अलग से होता है। तो सबसे पहले जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल किया जाता है वो एक बार पहले फिल किए जा चुके हैं, उनकी लास्ट डेट ओवर हो चुकी थी, लेकिन फिर से अभी रीओपन किया है उन कोर्सेज के लिए जो नेशनल लेवल के कोर्सेज हैं, यानी नीट का है या अदर कोर्सेज हैं नेशनल लेवल के, जो नेशनल लेवल का Exam लगता है उसके स्कोर पर ही admission होता है, उन कोर्सेज के लिए फिर से ये registration स्टार्ट हुए हैं। तो अगर आप नीट के थ्रू mbbs, bds या ayush में दिल्ली के 85 परसेंट state quota में admission लेना चाहते हैं तो आप ये form फिल कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट्स ने दिल्ली से इलेवेंथ और ट्वेल्थ पास कर रखी है वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं दिल्ली स्टेट 85 परसेंट कोटा के लिए। अब जो इसकी लास्ट डेट है वो 22 मई 23 रखी गई है। जो लास्ट डेट है इसकी 22 मई 23 इसकी लास्ट डेट है। यानी कि जो कैंडिडेट्स नीट के थ्रू आईपीयू के अंडर जो Counselling करवाई जाती है दिल्ली स्टेट 85 परसेंट कोटा की, जिसमें बीएससी, एनडीएमसी, एसीएमएस आता है, उनमें admission लेना चाहते हैं तो वो form फिल कर सकते हैं 22 मई 23 तक। हो सकता है आगे ये एप्लीकेशन फॉर्म्स दोबारा से रीओपन ना हो या हो, वो अलग बात है, लेकिन आपने अभी Result देख लिया होगा। अगर इनमें आप admission लेना चाहते हैं तो आप 22 मई 23 तक इसका registration कर दें। मैं दोबारा से बता देता हूं, जिन कैंडिडेट को एनडीएमसी, बीएसए और एसीएमएस में admission लेना है वो इसके लिए एलिजिबल हैं, वो registration उनको करना है। आरएमएल और वीएमएमसी में जो admission लेना चाहते हैं उनको यहाँ registration करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनका 15 परसेंट का और 85 परसेंट state quota का जो Counselling होता है वो MCC द्वारा करवाया जाता है। यहाँ तीन कॉलेज की Counselling के लिए ही ये फॉर्म अप्लाई होंगे अभी। इसमें जो ACMS है वो private कॉलेज है, आर्मी ट्रस्ट द्वारा चलाया जाता है। जो आर्मी के वार्ड्स हैं, कुछ एस सी एस टी का कोटा है, आउट स्टेट का, कुछ दिल्ली स्टेट का भी है, तो वो कैंडिडेट भी यहाँ ACMS के लिए अप्लाई कर सकते हैं इसमें। तो आपको जब इसका registration करना है तो इसकी लास्ट डेट 22 मई 23 रखी गई है और registration करने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पर जाना है, आईपीयू के admission की वेबसाइट पर जाना है और आईपीयू के admission की वेबसाइट पर जाने के बाद आपको यहाँ पर registration करना है। मैं बता देता हूँ आपको registration कैसे कैसे करना है। ये ये प्रोग्राम है, इनके थ्रू जो नेशनल टेस्ट हैं इनके थ्रू ही अभी 22 लास्ट डेट है इसकी, 22 तक admission कर ये form apply कर सकते हैं। उसके बाद में आप form apply नहीं कर सकते। हो सकता है बाद में ये रीओपन हो या ना हो, तो अगर आप admission लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप अभी से अप्लाई कर दें। अब अप्लाई कैसे करना है तो इसकी वेबसाइट पर आप जैसे ही विजिट करेंगे, इसकी admission आईपीयू की admission की वेबसाइट पर जैसे ही विजिट करेंगे, आईपीयू registration 23 यहाँ लिखा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का ऑप्शन आपको मिलेगा, फ्रेश कैंडिडेट registration पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद I agree पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपने कैंडिडेट नेम देना है, मोबाइल नंबर देनी, ईमेल आईडी देनी है और यूजर आईडी आपने खुद नहीं चूज करनी है। यहाँ पर पासवर्ड भी आप खुद चूज करेंगे। सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सबमिट करेंगे। तो जैसे ही सबमिट करेंगे आपके मोबाइल और ईमेल पर जो आपने यूजर आईडी बनाया वो आ भी जाएगा और आपने जो यूजर आईडी बना रखा है और पासवर्ड बना रखा है इसके थ्रू आपने यहाँ पर साइन इन करना है। वो यूजर आईडी यहाँ ड्रॉप करना है, इसके बाद में पासवर्ड सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में साइन इन करना है और साइन इन करने के बाद आप इस form को फिल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से सिंपली सी ये स्टेप्स हैं form फिल करने के लिए। बाकी डिटेल का वीडियो पहले जब ये registration स्टार्ट हुए थे, कितनी सीटें हैं, क्या हैं, इसका मैं एक महीने पहले वीडियो बना चुका हूं, तो आप चैनल सर्च करके वो वीडियो देख सकते हैं। आईपीयू के लिए कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, कौन से course में कितनी सीटें हैं, ये मैं पहले वीडियो बना चुका हूं। इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी उसके बारे में भी मैं बता चुका हूं पहले प्रीवियस वीडियो में। अब बात करते हैं कि अगर आप Counselling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमने इसके बारे में all india quota और स्टेट ayush वेटनरी सभी की बुक पब्लिश कर दी है। आप इस बुक को डाउनलोड करके आप Counselling में हेल्प ले सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए आपको कैसे चॉइस करनी है, चार साल की इसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है, बॉन्ड की डिटेल दी गई है, इसके बाद में ओपन कैटेगरी वगैरह की सारी इसमें कट ऑफ दी गई है। इसी प्रकार के स्टेट की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू जानकारी दी है आईपीयू के form के बारे में।
जो अभी re-opened हुए हैं और इनकी लास्ट डेट 22 मई 23 रखी गई है। तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर आईपीयू में admission लेना चाहते हैं तो। तो ये जानकारी थी आईपीयू के बारे में, Counselling के बारे में। हर अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि काफी सारे लोगों को इसका फायदा मिल सके। तो मिलेंगे नए अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।